नमस्ते दोस्तों, मार्केट में एक नया प्रोपेगेंडा आया है। प्रोपेगेंडा है बालों की ग्रोथ बढ़ाने वाला बिजनेस। क्या आप समझते हैं इसको? जब एक एडवर्टीजमेंट आता है 10 से 30 सेकंड के बीच का, तो आप समझ नहीं पाते हैं उसको, आप उसको स्किप भी कर देते हैं, चैनल चेंज कर देते हैं। लेकिन अगर उसी बिजनेस के ऊपर एक फिल्म बनाई जाए और उसमें एंटरटेनमेंट की सारी चीज़ें, सारा मसाला उसमें घुसेड़ दिया जाए, तो आपके दिमाग में, आप घर से पैसे दे करके जाएंगे, तीन सौ रुपये टिकट लेंगे, वहाँ पर आप तीन घंटे बैठ करके उनके द्वारा फैलाए जा रहे अपने व्यापार के प्रोपेगेंडा को आत्मसात करते हैं और अपने घर आते हैं और आपको पता लगता है कि आपके साइड के बाल उड़ रहे हैं, अब आप भद्दे लगने शुरू हो गए हैं, अब आप अंकल लगने शुरू हो गए हैं, अब आप ताऊजी लगने शुरू हो गए हैं, अब आपको कोई लाइन नहीं देगी लड़की, अब आपकी शादी होना दुश्वार हो जाएगी, अब आपका जीवन पूरी तरीके से नष्ट हो चुका है, बर्बाद हो चुका है। और उसके साथ ही साथ आप जितने भी आयुर्वेदिक उपचार करें, जितने भी योग करें, वो तो सब बकवास है। एक ही उपाय बचता है, वो है ट्रांसप्लांट कराना या फिर विग पहन लेना, जो कि एक एक लाख से ऊपर की आती हैं और ट्रांसप्लांट्स भी लाखों में होता है। ये सब चीज़ अगर आपको तीन घंटे बिठा करके समझाया जाए तो हो सकता है कि आपका हृदय परिवर्तन हो जाए। और अभी तक आपको जो लग रहा था कि हाँ ठीक है बाल उड़ रहे हैं तो वो तो कोई इशू ही नहीं है, पापा के भी उड़ते थे, दादा के भी उड़ते थे, उम्र होती जा रही है, पोल्यूशन होता जा रहा है, पानी में नमक की मात्रा बढ़ती जा रही है, इसमें तरह तरह के मिनरल्स हैं जो कि मेरे बाल उड़ा दे रहे हैं, या मुझे टेंशन बहुत ज़्यादा हो रही है तो इसलिए, या मेरा खान पान सही नहीं है, या फिर मेरा लीवर सही नहीं है। और होता भी ऐसा ही है, जब हमारा लीवर अफेक्टेड होता है, बीमार हो जाता है, तो हमारे बालों की समस्या होनी शुरू हो जाती है। मौसम, वातावरण और जल का प्रभाव भी पड़ता है, जलवायु वातावरण का प्रभाव पड़ता है, लेकिन लीवर की तरफ से भी ये प्रॉब्लम चलती है। लेकिन फिल्मों में ये चीज़ें आपको नहीं बताई जाएंगी। तीन उदाहरण लगातार हमको देखने को मिल रहे हैं। आयुष्मान खुराना की बाला, जिसमें कि वो गंजा हो जाता है और उसकी ज़िंदगी पूरी तरीके से तबाह हो चुकी है, ऐसा उसमें दर्शाया गया है। और फिर तरी तरीके के बहुत सारे उसमें तरीके भी बताए जा रहे हैं। वहाँ से आपको लगता है कि हमारी तो ज़िंदगी तबाह हो रही है। फिर इसी कैरेक्टर को ट्रिब्यूट देते हुए अक्षय कुमार ने हाउसफुल फोर में एक कैरेक्टर निभाया जिसमें उसका नाम है बाला। वहाँ उसको भी दिखाया गया है गंजा। वहाँ पर भी यही पूरा का पूरा प्रोपेगेंडा चल रहा है। तीसरी फिल्म आती है, वो भी उसी टाइम पर आती है, और वो होती है उजडा चमन, जिसमें बताया गया है कि किस प्रकार से गंजे व्यक्ति की ज़िंदगी तबाह बर्बाद है। अब आप तीन फिल्में देखेंगे, तकरीबन तकरीबन आठ से नौ घंटे की फिल्में देखेंगे, घर से हज़ार रुपये फूकेंगे, अपने ब्रेन को पूरे तरीके से वॉश कराएंगे और आप जानेंगे कि आपके दो चार बाल जो उड़े हैं उसकी वजह से आपका जीवन अब हो गया है पूरी तरीके से समाप्त। और अब आप उनके बताए हुए जितने भी रास्ते हैं उनको अख्तियार करना शुरू कर देंगे। इस प्रोपेगेंडा को हमने पहले भी समझा था। रिलेशंस में क्या होता है कि जब हम किसी दूसरे शहर जाते हैं तो आसपास के शहर में अपने रिलेटिव्स को ढूंढते हैं और उनके घर पर स्टे करते हैं।
अब से तकरीबन चार पाँच साल पहले अगर आप होटल में जा रहे हैं और आपके साथ में कोई लड़की है और वो आपकी वाइफ जैसी नहीं लग रही है, तो पहले पूछा जाता था कि इनके साथ में आपका रिलेशन क्या है। अगर आप पति पत्नी नहीं है तो हम होटल में आपको कमरा नहीं दे सकते हैं। पति पत्नी ठहर सकते थे, उनके साथ में बच्चे होते तो और भी ज़्यादा सहूलियत होती, लेकिन होटल्स ऐसे चल तो नहीं सकते थे क्योंकि भारतवर्ष में होटल का, वृद्धा वृद्धाश्रम का, इनका कोई कॉन्सेप्ट रहा ही नहीं है। लेकिन होटल का बिजनेस चले तो चले कैसे? होटल बिजनेस चलाने के लिए पहले फिल्में बनाई गई। पहले तो आई थी एप्लीकेशंस ओयो, ट्रीवागो, गोआईबीबो, लेकिन बिजनेस नहीं चला। फिर फिल्में बनाई गई जैसे कि होटल मिलन, इस तरीके की तरीके बहुत सारी फिल्में आई हैं, बहुत सारे का नाम मुझे ध्यान नहीं है। उनमें बताया गया किस प्रकार से एक लड़का लड़की शादी से पहले भी जब उनको कुछ बात करनी हो या कुछ एकांत समय गुजारना हो तो वो होटल्स में जा कर के मिल सकते हैं। आप घर से पैसा दे करके गए, अपने बच्चों को साथ लेकर के गए, फिल्में दिखाई, ताकि आप बचा बता सको अपनी बच्ची को, अपनी लड़की को कि बेटा आस पड़ोस में जो होटल्स बने हुए हैं वहाँ पर आप जाओ, ओयो से वगैरह से उसको कर सकती हो और अपने साथी को वहाँ पर ले जा भी सकती हो और पूरे चौबीस घंटे आप आराम से फिर फ्री वहाँ पर रह भी सकती हो, आराम से बिल्कुल फ्री माइंड होकर के रह सकती हो। फिर वहाँ से बिजनेस ग्रो होना शुरू हो गया और फिर एप्लीकेशंस ने भी लिखना शुरू कर दिया कि हम जो अनमैरिड कपल्स हैं, लोकल्स के जो कपल्स हैं, उनका भी स्वागत करते हैं, सिर्फ बस आपको आईडी देनी होगी। ये बिजनेस ग्रो करने के तरीके हैं। जिस तरीके से पहले था हिंदुस्तान में इंटीमेशन के लिए बहुत सारा जो बिजनेस था वो यहाँ पर ग्रो नहीं कर रहा था, लेकिन फिल्में बनाई गई। उसके बाद में फिर कॉन्डोम्स हुए, बहुत सारी मेडिसिन्स हुई, टैबलेट्स हुई, फिर पावर गेनिंग के लिए, फिर शरीर के लिए क्या आप किस तरीके से कौन सा कच्छा पहने, कौन सा बनियान पहने, कौन सा स्प्रे लगाएं, कौन सा जेल लगाएं, कौन सा तेल लगाएं, कौन से डिटर्जेंट में कपड़ों को धोएं, और सबका एक ही टारगेट कि लड़की चिपक जाती है उनसे। जबकि ये सारी चीज़ एक साथ करने वाले व्यक्ति को भी मुंह पर कोई जूती ना मारे भले ही, लेकिन वो भले ही जूती ना मारे, वो भले ही आपसे बात ना करे, लेकिन उनका तो बिजनेस हो गया ना, आपने उनके तो सामान खरीद के अपने ऊपर ला दी लिए ना। तो ये बिजनेस के तरीके हैं, इन प्रोपेगेंडास को समझें। इस वीडियो का मकसद सिर्फ ये है कि आप आधुनिकता की दौड़ में अपने आप को पिसने से बचाएं, इन प्रोपेगेंडास को समझें, आवश्यकता अनुसार ही चीज़ों का प्रयोग करें। इस बहुराष्ट्रीय कंपनियों के दौर में आपको उल्लू बनाने के, आपको बेवकूफ़ बनाने के बहुत सारे तरीके हैं, इनसे प्लीज़ बचें। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो उसको सबके साथ में शेयर अवश्य करें। मेरे संग बोलिए भारत माता की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।